नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की भर्तियों के ऊपर कोर्ट केस हो रखा है और सबसे बड़ा जो केस है वो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर पर ही है। आपको ये भी पता होगा साथियों, इस केस की जो लगातार अपडेट है हम Telegram Channel पर शेयर कर रहे थे, इसलिए ज़्यादातर अपडेट आपने टेलीग्राम पर देख भी ली होगी। लेकिन क्या फैसला आया है, युवाओं को उम्मीद थी कि आज फैसला आएगा, नेक्स्ट डेट नहीं मिलेगी। लेकिन जो बातें हमने कल शाम को ही आपको बता दी थी कि साथियों, जो हरियाणा सरकार की तरफ से तैयारियां की जा रही हैं उस हिसाब से लगता है कि कल कन्फर्म बहस होने वाली है। आज बहस चली, अच्छी बहस चली साथियों, खूब लंबी बहस चली, हर तरफ से तर्क दिए गए, यानी कि विपक्ष अपना तर्क दे रहा है, सरकार अपना तर्क दे, तर्क दे रही है। लगातार साथियों जो बहस है उसमें अलग-अलग तर्क रखे गए। अब इसमें फैसला किसके पक्ष में आया है या आ सकता है, इसके बारे में साथियों अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि फैसला आने के बाद ही कुछ बोला जा सकता है। तर्क दोनों तरफ से सुने गए हैं। इतना ज़रूर है कि सरकार की बजाय जो सरकार के खिलाफ जिन साथियों ने केस कर रखा है उनका पक्ष मजबूत ज़्यादा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इतना भी नहीं कह सकते कि ये नंबर हट ही जाएं। अभी तक इसके बारे में कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा, क्योंकि साथियों ये देख सकते हैं, ये देखिए साइट के ऊपर जो डेट दिखाई दे रही है वो 23 अप्रैल की नेक्स्ट डेट दिखाई दे रही है। नेक्स्ट डेट 23 अप्रैल दिखाई दे रही है। फिलहाल साथियों यही नेक्स्ट डेट है। इससे रिलेटेड अगर कुछ इसमें बदलाव किया जाता है, क्योंकि पिछली बार हमने देखा होगा कि एक केस की जो नेक्स्ट डेट दूसरी दे दी गई थी, फिर उसके बाद या एक घंटे बाद या डेढ़ घंटे बाद वो नेक्स्ट डेट चेंज कर दी गई। तो अगर चेंज होगी तो आपको सूचित किया जाएगा। फिलहाल 23 अप्रैल नेक्स्ट डेट दे दी गई है। और भर्तियों से रिलेटेड या फिर इस कोर्ट केस से रिलेटेड साथियों जल्दी ही डिजिटल बोर्ड के ऊपर शाम को अच्छे विस्तार से आपको वीडियो बनाकर समझाया जाएगा। फिलहाल साथियों बाहर है, इसलिए आपको बिना डिजिटल बोर्ड के वीडियो बनाकर ही बताया जा रहा है। जो भी अपडेट होगा, आपको क्या लगता है साथियों, 5 नंबर हटने चाहिए या 5 नंबर रहने चाहिए? जो भी आपको लगता है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ऐसे ही भर्तियों से रिलेटेड विश्वसनीय जानकारी आप तक पहुंचाते रहेंगे और टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर ले साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद।